नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Capital TV Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं सृष्टि राय। पूर्ण शराबबंदी वाले बिहार में दारू माफिया का खेल जारी है। माफिया भांति भांति के हथकड़े अपनाकर शराब का अवैध कारोबार कर रहे हैं। शराबबंदी की विफलता के पीछे राज्य में पुलिस को भी जिम्मेवार ठहराया जाता है। बिहार में शराबबंदी के बाद से एक नया आर्थिक तंत्र खड़ा हो गया है। शराब तस्करी का एक बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है। शराबबंदी कानून को ठेके पर रखने वाले शराब माफिया कुछ पुलिस कर्मियों से मिली भगत कर बिहार में समानांतर व्यवस्था चला रहे हैं। तो वही कई बार इसके सबूत भी मिले हैं कि एक बार फिर वर्दी की आड़ में शराब के धंधे का खुलासा हुआ है। देखिए ये रिपोर्ट।
पूर्ण शराबबंदी वाले बिहार में दारू माफिया का खेल जारी है। माफिया भांति भांति के हथकड़े अपनाकर शराब का अवैध कारोबार कर रहे हैं। शराबबंदी की विफलता के पीछे राज्य में पुलिस को भी जिम्मेवार ठहराया जाता है। कई बार इसके सबूत भी मिले हैं। एक बार फिर वर्दी की आड़ में शराब के धंधे का खुलासा हुआ है। Munger में Jamalpur railway station पर Rail Police ने बड़ी कार्रवाई करते हुए एक RPF jawan को गिरफ्तार किया है। उसके पास से लगभग 18 लीटर अंग्रेजी शराब बरामद किए गए हैं। गिरफ्तार RPF jawan की पहचान धरहरा थाना क्षेत्र के पचरुखी गांव निवासी सुनील प्रसाद सिंह के पुत्र Amarjit Kumar के रूप में हुआ है। अमरजीत चितरंजन रेल कारखाना में कांस्टेबल के पद पर तैनात था। पूछताछ में पता चला कि अमरजीत लंबे समय से शराबबंदी के बाद शराब की खेप बंगाल से बिहार तक पहुंचाने का काम करता था। सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार अमरजीत एक बार पहले भी शराब के साथ जमालपुर में ही Rail Police के हत्थे चढ़ा था, लेकिन वह मामला को मैनेज करने में सफल रहा। रेल एसएचओ के द्वारा पैसों के लेन देन के आधार पर छोड़ दिया गया था, परंतु इस बार उसे गिरफ्तार कर लिया गया है और उसे रंगे हाथों पकड़ा गया है।
बिहार राज्य में साल 2016 के बाद से शराबबंदी कानून लागू है। बिहार में शराब पीने से लेकर इसे खरीदने बेचने पर भी पाबंदी है। यहां तक कि कोई व्यक्ति बाहर से भी खरीदकर अपने पास शराब नहीं रख सकता है। बिहार में शराब के अवैध कारोबार को रोकने के लिए पुलिस और आबकारी विभाग को जिम्मेदारी सौंपी गई है। समय और सख्ती के बावजूद भी बिहार में शराबबंदी कानून को तोड़ने के मामले कम होने की जगह हर साल बढ़ते ही जा रहे हैं। यही नहीं, बिहार में जहरीली शराब पीकर कई बार लोगों की मौतें भी हो रही हैं। अभी तक के लिए बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Capital TV Bihar के साथ। नमस्कार।